salman khan के पास गाड़ियों की कमी नहीं है, उसके बावजूद ऐसा क्या कारण रहा कि salman khan को एक ऐसी कार खरीदनी पड़ी जो अभी तक इंडिया में लॉन्च भी नहीं हुई है। सलमान को ये कार इंपोर्ट करवानी पड़ी है भारी रकम देकर। salman khan ने निसान की एसयूवी खरीदी है। ये एसयूवी बेहद स्पेशल है और सलमान के लिए इस वक्त जरूरी है क्योंकि ये एसयूवी बुलेट प्रूफ कार है। salman khan को पिछले कुछ समय से Lawrence Bishnoi गैंग से धमकियां मिल रही है और ये धमकियां लगातार मिल रही है। Lawrence Bishnoi ने ऑन रिकॉर्ड कह दिया है कि जिस दिन सिक्योरिटी हटेगी उस दिन सलमान को खत्म कर दूंगा। ऐसे में सलमान बिना बुलेट प्रूफ कार के घूम ही नहीं पा रहे हैं। सलमान को गवर्नमेंट की तरफ से लैंड क्रूजर मिली हुई है और सिक्योरिटी मिली हुई है। ऐसे में अब salman khan ने खुद की बुलेट प्रूफ कार खरीद ली है। निसान की ये कार अभी तक इंडिया में लॉन्च नहीं हुई है। ये कार निसान कंपनी की सबसे महंगी कार है। इसे निसान पेट्रोल कहा जाता है और ये कार बुलेट प्रूफ कार है, यानी कि अब सलमान की खुद की पर्सनल बुलेट प्रूफ कार आ चुकी है। सलमान की इस नई कार को रिसेंटली मुंबई की सड़कों पर स्पॉट किया गया और तब लोगों को पता चला कि सलमान ने नई कार खरीद ली है। निसान की ये जो कार है ये अगर नॉन बुलेट प्रूफ कार ली जाए तो ये दो करोड़ में आती है। तो सलमान ने बुलेट प्रूफ कार खरीदने के लिए ज्यादा पैसा ऑब्वियसली दिया है। ये कार फिलहाल मिडिल ईस्ट में बहुत ज्यादा पॉपुलर है और वहां पर सबसे बेहतरीन कारों में से एक इसे माना जाता है।